Hello viewers, welcome to the another video of Himachal Mania. Himachal GK की इस सीरीज़ में आज जो हम ज्योग्राफी का टॉपिक करने वाले हैं वो रहेगा हमारा Climatology of Himachal का पार्ट थ्री। इस वीडियो में हम क्या कवर करेंगे, मेनली हम कवर करेंगे टेम्परेचर जो हिमाचल में अलग-अलग एरिया में रहता है, और उसके बाद जो सीजन्स जो हमारी आती हैं मेनली हिमाचल में। तो स्टार्ट करते हैं आज के हम अपने टॉपिक को, बट उससे पहले जो लास्ट वीडियो में मैंने क्वेश्चन पूछा था that atmospheric layer important for human beings is, तो इसका आंसर है डी ट्रोपोस्फियर। मैं लास्ट वीडियो में बताया था कि जो ट्रोपोस्फियर है वो जो है एसेंशियल हमारी कंडीशन प्रोवाइड करती है जो कि ह्यूमन एग्जिस्टेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं हम आज के अपने टॉपिक को और सबसे पहले देखते हैं टेम्परेचर इन हिमाचल। अब हिमाचल में किस टाइप का टेम्परेचर रहता है, सबसे पहले हम देखेंगे कौन-कौन सी जगह पे जो है नॉर्मल टेम्परेचर रहता है और कितना रहता है। उसके बाद एवरेज एनुअल टेम्परेचर कितना रहता है, उसका विंटर फॉग, उसका diurnal temperature and other forms of rain, जो ये सारी हमारी कंडीशंस हैं इफेक्ट करती हैं हमारे टेम्परेचर को। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे नॉर्मल टेम्परेचर। तो नॉर्मल टेम्परेचर की अगर मैं बात करूं तो overall temperature of Himachal is relatively less as compare to the other neighbourhood plain areas. Some characteristics of this type of temperature are following. सबसे पहले क्या बोल रहा है कि हमारा जो लोअर एरिया है हिमाचल का, या पूरा ओवरऑल अगर एरिया की बात करें तो जो हमारे बॉर्डर स्टेट्स हैं जैसे पंजाब हरियाणा, वहाँ से जो है टेम्परेचर थोड़ा सा मतलब डाउन रहता है, प्लीजेंट रहता है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ लोअर रीजन की ना, तो area of Himachal in the south and south west is hot during summer and pleasant in winter. तो ये जो एरिया है साउथ वाला एरिया और ये पूरा एरिया है साउथ वेस्ट वाला एरिया, तो इसमें क्या बोल रहा है कि गर्मी तो बहुत ज़्यादा होती है मेनली, बट विंटर जो है वो प्लीजेंट रहती है, मतलब विंटर में जो है मौसम वो सुहावना रहता है। Next middle mountain and valleys area, तो यहाँ पे average temperature is normal in summer but winters are relatively cold. तो क्या बोल रहा है, एवरेज जो टेम्परेचर है हमारा मिडल एरिया में वो तो रहता है नॉर्मल, बट विंटर्स जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ठंडी रहती हैं। Next upper Himalayas and inner areas, area in the north and north east is pleasant in summer but winters are extremely cold. अब यहाँ पे क्या रहता है, कंडीशन उल्टी होती है हमारे नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट वाले पार्ट में। यहाँ पे विंटर्स तो प्लीजेंट होती है पर विन जो सॉरी हमारी जो समर्स होती हैं वो जो होती हैं प्लीजेंट होती हैं, बट विंटर्स जो होती हैं काफ़ी ज़्यादा कोल्ड होती है। तो विन जो समर्स में है यहाँ पे जो है टूरिस्ट वगैरह पूरी छुट्टियाँ मनाने हमारे आते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ नॉर्मल टेम्परेचर हमने पढ़ लिया, नेक्स्ट है हमारा एवरेज एनुअल टेम्परेचर। अब इसमें क्या हम पढ़ेंगे, हम देखेंगे कि जो हमारा हाई टेम्परेचर है वो कितना एवरेज रहता है, लो lowest temperature on an average हमारा कितना जाता है, और ओवरऑल एवरेज टेम्परेचर हमारा कितना रहता है। सबसे पहले हाई टेम्परेचर की अगर मैं बात करूं तो ये रहता है हमारा ऑन एन एवरेज पूरे हिमाचल का देखा जाए तो 20 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस तक, क्योंकि हमने पहले पढ़ा कि जो हमारे नेबरहुड स्टेट्स हैं उनसे थोड़ा सा जो है क्लाइमेट हमारा डाउन ही रहता है। But in summers temperature ranging between 30 degree Celsius to 40 degree Celsius. ये क्या बोल रहा है, समर में जो हमारा टेम्परेचर है वो 30 डिग्री से 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है। But in circum in some circumstances temperature touches 45 degree Celsius. कुछ सर्कमस्टांसेस में जो है हमारा टेम्परेचर 45 डिग्री सेल्सियस भी टच कर जाता है। Winters are pleasant but due to fog, mist and smog from the border states winter sometime cause trouble. तो हाई टेम्परेचर तो सबसे पहले हमारा जो है लो लाइंग एरिया में ही रहता है। तो बोलता है कि विंटर्स वैसे तो प्लीजेंट होती हैं, वैसे तो सुहावना मौसम रहता है विंटर्स में, बट जो फॉग और स्मॉग आती है हमारी यहाँ पे बॉर्डर एरिया से, वो कई बार ट्रबल कर देती हैं। ट्रबल कैसे, जो हमारी कई जो राबी क्रॉप्स हैं हमारी उनको कई बार बर्बाद कर देती हैं, इतना ज़्यादा जो है वो टेम्परेचर डाउन हो जाता है और कई बार ह्यूमन बींग्स को भी ये इफेक्ट करती हैं। तो स्मॉग जो होता है ना, जब फॉग के साथ हमारी स्मोक जो है मिक्स हो जाती है उसको बोलते हैं हम क्या, स्मोक। मैंने क्या बोला, जो फॉग के साथ हमारी स्मोक मिक्स हो जाती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, हमारी स्मोक। तो ये कंडीशंस जो है वो ख़राब करती हैं हमारी क्रॉप्स को और कई बार जो है ह्यूमन लाइफ को भी इफेक्ट करती हैं। एक्सीडेंट वगैरह आपने देखा होगा विंटर्स में फॉग की वजह से कितने ज़्यादा होते हैं। नेक्स्ट है एवरेज टेम्परेचर। तो एवरेज टेम्परेचर कितना रहता है, found in the upper area in the middle district of Himachal. कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं, सिरमौर, सोलन, शिमला, कुल्लू, मंडी, हमीरपुर, कांगड़ा एंड चंबा। तो एवरेज टेम्परेचर कहाँ पे मिलता है, upper area of middle district. ये क्या बोल रहा है, upper area of middle district. Middle district हमारे चंबा का अपर एरिया हो गया, कांगड़ा का अपर एरिया, कुल्लू का अपर एरिया और शिमला का अपर एरिया, सिरमौर का अपर एरिया। यहाँ पे क्या मिलता है हमें, एवरेज टेम्परेचर। अब कितना मिलता है हमें, 12 डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस तक देखने को मिलता है। और यहाँ पे जो सर्दियों में टेम्परेचर है 0 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। नेक्स्ट लोएस्ट टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो एवरेज कितना रहता है हमारा लोएस्ट टेम्परेचर 8 डिग्री सेल्सियस तक। और विंटर में जो है, अ, 0 डिग्री सेल्सियस से भी नीचे हमारा टेम्परेचर चला जाता है, मतलब माइनस में। This area is covered in snow for four to five months. Four to five months जो है ये एरिया हमारे स्नो में कवर रहते हैं। तो ये मेनली किन किन एरियाज की बात कर रहा है, Kinnaur, Lahaul Spiti and Pangi area of Himachal. तो ये तीनों एरिया की बात ये कर रहा है जहाँ पे लोअर टेम्परेचर हमारा रहता है। Next, inequalities in temperature according to summers. तो in summer temperature between 30 degree Celsius to 40 degree Celsius record in the lower area of Una, Kangra, Bilaspur, Solan and Sirmaur. In the month of June temperature in Una touches 45 degree Celsius. June is the hottest month in Himachal and January is the coldest. Una is the hottest district and Lahaul Spiti is the coldest. इसमें मैं आपको बताता हूँ ये क्या बोल रहा है कि हमारा जो सबसे गर्म जो डिस्ट्रिक्ट है वो है ऊना। तो ये आपको याद रखना है, ऊना जो है हमारा सबसे गर्म डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे टेम्परेचर चला जाता है 45 डिग्री सेल्सियस तक। सबसे कोल्डेस्ट हमारा जो डिस्ट्रिक्ट है वो हमारा लाहौल स्पीति, जहाँ पे टेम्परेचर है 0 डिग्री सेल्सियस से भी नीचे चला जाता है, कहाँ पे, विंटर्स में। उसके बाद ये क्या बात कर रहा है कि जो हमारा सबसे गर्म मंथ रहता है वो रहता है जून। जून में हमारी यहाँ पे सबसे ज़्यादा गर्मी होती है और सबसे जो ज़्यादा ठंड होती है वो कौन से मंथ में होती है? जनवरी मंथ में। तो ये सारी चीज़ें जो हैं यही लिखी हुई हैं, तो आपको ये ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, हमने नॉर्मल टेम्परेचर पढ़ लिया, एवरेज एनुअल टेम्परेचर पढ़ लिया, अब हम देखेंगे हमारी जो टेम्परेचर है वो कैसे इफेक्ट होती है विंटर फॉग से, डायर्नल टेम्परेचर और अदर फॉर्म्स ऑफ रेन से। तो सबसे पहले fogs in winter. In the lower area of Himachal situated in the southern and western direction, border district facing the problem of fog and smog came from Punjab and Haryana, sometime affect the crops. ये जो मैंने आपको पहले एक्सप्लेन कर दिया वही बोला हुआ है कि जो हमारा साउथ और वेस्ट वाला एरिया है पूरे हिमाचल का, तो जो हमारे पंजाब हरियाणा से हमें स्मोग या फॉग आती है तो वो इफेक्ट करती है हमारे क्रॉप्स को। Next, diurnal temperature. Difference between high and lower range of the temperature is known as diurnal temperature, and in Himachal diurnal range of temperature is very high. अब क्या बोल रहे हैं, हमने लास्ट वीडियो में भी किया था कि डायरूनल टेम्परेचर होता है ना, जो सबसे ज़्यादा टेम्परेचर हमारे हिमाचल में रहता है, और सबसे हिमाचल में नहीं मतलब ओवरऑल जो हाईएस्ट टेम्परेचर और लोएस्ट टेम्परेचर किसी भी एक पर्टिकुलर लोकेशन का रहता है उसको हम बोलते हैं डायरूनल टेम्परेचर। तो हमने हिमाचल में देखना है तो हम, मैंने जैसे बताया कि 45 डिग्री सेल्सियस जो है गर्मियों में ऊना में चला जाता है और जो है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से भी नीचे मतलब माइनस में जो है टेम्परेचर हमारा लाहौल स्पीति किन्नौर वगैरह का चला जाता है। तो आप टेम्परेचर की रेंज देखो 45 डिग्री सेल्सियस से लेके माइनस तक टेम्परेचर जाता है, तो इसको बोलते हैं हम डायरोनल टेम्परेचर। नेक्स्ट है हमारा other forms of rain. Other forms of rain में rain in the middle Himalayas, snow in the upper areas and fog, mist, smog and dew in the lower district also affect the temperature of Himachal. अब हमने पहले भी पढ़ा है जो हमारे मिडल एरिया है जहाँ पे जो पीर पंजाल धौलाधार के फुट हिल्स पे जो एरिया है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बारिश होती है, जिसकी वजह से हमारा जो है वो टेम्परेचर इफेक्ट होता है। ऊपर हमारे ग्लेशियर्स हैं, स्नोफॉल होती है इसकी वजह से, और लोअर एरिया में जो हमारा फॉग, मिस्ट, स्नो, स्मोक की वजह से हमारा जो पूरा टेम्परेचर है वो इफेक्टेड रहता है। तो ये थे हमारे फैक्टर जो हमारे टेम्परेचर को इफेक्ट करते हैं, जो आपको ध्यान में रखने हैं और आपको प्रेजेंट भी जो है बिल्कुल ऐसे ही करने हैं। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था आपकी जो प्रेजेंटेशन है वो फॉर्मल रहनी चाहिए, ये जो है बादल वगैरह जो है वो परमिसेबल नहीं होते हैं एग्जाम्स में। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ सीजन जो हमारे हिमाचल में आते हैं, तो सबसे पहले समर सीजन। समर सीजन को हम क्या बोलते हैं? तौंदी। तो ये कई बार पूछ लेते हैं कि मतलब हमारे लोकल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं तौंदी। Usually from the month of April to June. तो अप्रैल टू जून हमारे यहाँ पे समर सीजन रहता है। Lower area of Himachal are very hot. हम बार बार यही पढ़ रहे हैं कि लोअर एरिया जो है हिमाचल के बहुत गर्म रहते हैं। Middle and upper areas weather is pleasant. Pleasant मतलब सुहावना रहता है हमारा मिडल एरिया और अपर एरिया जहाँ पे, इसीलिए जो हमारा इतने सारे टूरिस्ट जो हैं वो छुट्टियाँ मनाने गर्मी में हिमाचल के अपर एरियाज़ में आते हैं। उसके बाद बरसात, बरसात मतलब रेनी सीज़न, तो ये रहती है हमारे हिमाचल में जुलाई टू सितंबर, और एवरेज रेनफॉल कितनी होती है 1600 मिलीमीटर। जब हमने रेन वाला किया था पूरा टॉपिक, तब मैंने बोला था कि एवरेज रेनफॉल आपको याद रखनी है। एवरेज रेनफॉल धर्मशाला में कितनी होती है तो वो होती है थर्टी फोर हंड्रेड मिलीमीटर, ये मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट ह्यूंद, ह्यूंद हम किसको बोलते हैं? विंटर सीजन को बोलते हैं। तो ये होती है हमारी अक्टूबर टू मार्च तक। Snowfall mainly in the month of December, January and February. Snowfall होती है कौन कौन से मंथ में? दिसंबर, जनवरी एंड फेब्रवरी में। और समर सीजन को आप कैसे याद रखोगे? तोंदी समर में हमें छुट्टियां पड़ती हैं गर्मी की, तो हम कुछ काम कुम करते नहीं है, तो हमारी जो टमी है, तोंद है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो तोंदी वैसे आपने याद रखना है, इन केस आप भूल ना जाओ अगर आपसे एमसीक्यू फॉर्म में पूछा पूछा जाए तो। ह्यूंद आप याद रखना, इसको बोलते हैं, किसको बोलते हैं? विंटर सीजन को। और बरसात तो आपको इसलिए रन रह जाएगा रेनी सीजन। नेक्स्ट है beside these spring before summer and autumn season in the month of September to October. क्या बोल रहा है कि गर्मियों से पहले हमारा स्प्रिंग सीजन और सर्दियों से पहले हमारा ऑटम सीजन जो हमें हिमाचल में देखने को मिलता है। अभी कैसे सारी जो है हमारा क्लाइमेट रेगुलेट होता है, इसको थोड़ा सा जो है हमें समझना पड़ेगा। तो अगेन हम अपने वर्ल्ड मैप पे आते हैं और हमारे इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स को एक बार फिर से देखते हैं। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो मैंने बताया था 23.5 डिग्री हमारे नॉर्थ में है, और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो हमारे 23.5 डिग्री साउथ में है। मैंने आपको बताया कि सन की जो मूवमेंट होती है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर नहीं होती है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से नीचे नहीं होती है। हमारा सन जो है ना वो मूवमेंट करता है इन दोनों लैटिट्यूड्स के ही बीच में। अब वो कौन-कौन से दिन जो है इन पर्टिकुलर लैटिट्यूड्स पे होता है वो हमें जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उन डेट से ही जो है हम अपनी सीजन्स को डिफाइन करते हैं। सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे जो हमारा सन होता है वो होता है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर को। ये मैक्सिमम लोगों को पता होता है कि इस दिन से जो है हमारे दिन बढ़ना स्टार्ट हो जाते हैं। ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर के बाद हमारे दिन बढ़ना स्टार्ट हो जाते हैं और ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को हमारे जो नदर्न हेमिस्फीयर में सबसे छोटा दिन होता है, मतलब पाँच बजे या कहीं तो साढ़े चार बजे ही जो है अंधेरा हो जाता है। उसके बाद क्या होता है कि सन जो है मूवमेंट स्टार्ट करता है अपना अपवर्ड, क्योंकि इससे नीचे तो ये जाता नहीं है। तो दिसंबर के बाद जनवरी, फरवरी, मार्च और जो है मार्च में भी पूरा ये मूवमेंट करके ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को ये पहुंचता है हमारे इक्वेटर पे। तो ये ट्वेंटी फर्स्ट मार्च जो है ये हमारी इक्विनॉक्स की सिचुएशन है। इक्विनॉक्स मतलब इक्वेटर से जो हमारा पूरा नॉर्थ वाला एरिया है इसको हम बोलते हैं हमारा नदर्न हेमिस्फीयर, और जो इक्वेटर से पूरा ये सदर्न वाला एरिया है इसको हम बोलते हैं सदर्न हेमिस्फीयर। तो दोनों हेमिस्फीयर में क्या रहता है, बारह घंटे का दिन और बारह घंटे की रात रहती है, क्योंकि सूरज जो है बिल्कुल इक्वेटर पे आ गया है और कितना पास आ गया है इंडिया से, आप ये देखो। नेक्स्ट है मार्च के बाद फिर अगेन जो है सन जो है ऊपर की ओर अपनी जर्नी स्टार्ट करता है और मार्च भी पूरा अप्रैल, मई, जून, और जून में जो है ट्वेंटी फर्स्ट जून को जो है ये कहाँ पे पहुंच जाता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में। तो जून में आपको पता है कितनी ज़्यादा गर्मी होती है। क्यों होती है? क्योंकि सूरज जो है बिल्कुल आप देखो हमारी जो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है पूरी बिल्कुल मिडल से जाती है इंडिया के। तो ट्वेंटी फर्स्ट जून को जो है हमारे सबसे बड़ा दिन होता है। अब ट्वेंटी फर्स्ट जून के बाद जो है वो अगेन जो है डाउनवर्ड जर्नी जो है हमारा सन स्टार्ट कर देता है और पूरा जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर में अगर मैं बात करूँ तो ट्वेंटी थर्ड सितंबर को अगेन ये कहाँ पे होता है हमारे इक्वेटर पे। तो अगेन यहाँ पे जो सिचुएशन बनती है वो बनती है हमारी इक्विनॉक्स की। Then again जो है ये पूरी रोटेशन जो है सन की पूरे साल भर ऐसे ही चलती रहती है। अब अगर मैं बात करूँ ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर की, तो हमें पता है कि हमारे लिए दिसंबर में क्या होता है, विंटर्स होती हैं। तो इसको क्या टर्म दी जाती है, इसको हम बोलते हैं विंटर सोल्स्टाइस, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो सर्दी होती है इसलिए क्या बोलते हैं इसको, विंटर सोल्स्टाइस। और सीज़न कौन सा स्टार्ट होता है हमारा, विंटर का। देन मैंने बोला कि सन दिसंबर के बाद ऊपर जाना स्टार्ट होता है और इक्विनॉक्स सिचुएशन बनाता है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को। मतलब अभी जो होती है हमारी जो है गर्मियाँ आने वाली होती हैं और सर्दियाँ जो हैं वो हमारी जा चुकी होती हैं। तो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को इक्विनॉक्स की सिचुएशन रहती है और इसको कौन सा हमारा सीज़न स्टार्ट होता है, हमारा सीज़न स्टार्ट होता है स्प्रिंग जो है गर, गर्मियों से पहले वाला सीज़न। उसके बाद जो है हमारा अगेन सन पहुंचता है ट्वेंटी फर्स्ट जून को ऊपर। हमारे जो इंडिया में या पूरे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होती है गर्मी, तो इसको हम क्या बोलेंगे, समर सोल्स्टाइस। और यहाँ से जो है हमारी समर सीजन जो है स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट अगेन ये नीचे जाता है, इक्विनॉक्स की सिचुएशन बनाता है ट्वेंटी थर्ड सितंबर। इसके बाद जो है हमारी सर्दियाँ आने वाली होती हैं और सर्दियों से पहले जो हमारा सीज़न रहता है वो रहता है हमारा ऑटम सीज़न। अब सन जो है ना वो तो स्टेबल रहता है। अब आप बोलोगे कि सन ऊपर नीचे कैसे जा रहा है, सन ऊपर नीचे नहीं जाता है, हमारी जो अर्थ है वो रोटेट करती है अपनी एक्सिस पे और रिवॉल्व करती है अराउंड द सन, ये तो हमें पता है। दूसरा मेन रीज़न जो सन की मूवमेंट रहती है इन दोनों लैटिट्यूड्स के बीच में, उसका मेन रीज़न है हमारे जो अर्थ का टिल्ट। आप जो ये अर्थ देख रहे हो, हमारी अर्थ रियलिटी में ऐसी नहीं है, ये हमारा नॉर्थ पोल है, ये हमारा साउथ पोल है, बट हमारा जो अर्थ है वो टिल्ट है 23.5 डिग्री पे। कैसे, मैं आपको मैप की हेल्प से अगेन बताता हूँ। रियलिटी में जो आप इक्वेटर लास्ट अभी फिगर में देख रहे थे ना, वो ये वाला है इक्वेटर। उसके बाद ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी हमारा ऐसे है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न भी हमारा ऐसे कोई है। ये रहा हमारा नॉर्थ पोल और ये रहा नीचे हमारा साउथ पोल, जो मैंने आपको दिखाया था मैप पे सीधा। पर मैंने बोला कि आपको हमारी सीधे ही जो है अर्थ नहीं है, टिल्ट है कितना 23.5 डिग्री का। ये जो पूरा है ये है हमारा ऑर्बिटल प्लेन। अगर मैं इसको साइड में बना के दिखाऊं तो ये है हमारा ऑर्बिटल प्लेन। और हमारी जो अर्थ है कैसे है, ये ऐसे है, टिल्ट है इसमें 23.5 डिग्री का। अब क्वेश्चन कई बार आ जाता है कि हमारी अर्थ जो है वो ऑर्बिटल प्लेन से कितने डिग्री का एंगल बनाती है। तो ये टोटल कितना हो गया, ये टोटल रहता है हमारा 90 डिग्री, 23.5 डिग्री हमारी टिल्ट है, तो 23.5 से हम माइनस करेंगे 90 डिग्री को तो 66.5 डिग्री हमारा आंसर आता है। तो ये कई बार ना डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि हमारी अर्थ ऑर्बिटल प्लेन से कितने डिग्री का एंगल बनाती है, तो उसका आंसर आपने याद रखना है 66.5 डिग्री। तो मतलब आप देख लो, अब रट्टा लगाने की तो ज़रूरत आपको है नहीं, मैंने आपको ये पूरी चीज़ समझा दी है।
अब अगेन मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि equinox situation on earth is on which date, twenty first June, twenty first March, twenty second December या ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई। तो ये, अम, आपको जो है कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है, इसको हम जो है नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब जो इस पर्टिकुलर Climatology में से क्वेश्चंस हमारे आए हुए हैं, इसमें से जो है एमसीक्यूज कम पूछे गए हैं, बट पूछे गए हैं तो आपको जो है ध्यान में रखने हैं। तो which season in Shimla is known by the name of long night. तो लॉन्ग नाइट का सीजन हमारा कौन सा होता है, विंटर्स ही होता है। Next dry temperate area, dry temperate area कौन सा है हमारे हिमाचल में, तो है किन्नौर एंड लाहौल स्पीति। जहाँ पे भी ड्राई आ गया तो वो आपने किन्नौर एंड लाहौल स्पीति ही टिक करना है, तो आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। Next, in how many ecological and agroclimatic zones Himachal is divided. तो कितने एग्रोक्लाइमेटिक एंड इकोलॉजिकल जोन में हिमाचल जो है डिवाइडेड है, तो वो है उसका आंसर है सेवन। तो ये आपको एज it is he learn रखना है, क्योंकि कॉपी पेस्ट होके भी जो है हमारे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं हिमाचल में। नेक्स्ट है which area of Himachal is known as the alpine area. तो ग्रेटर हिमालयाज का जो एरिया है उसको हम क्या बोलते हैं, alpine area. Next, climate of Kinnaur and Lahaul Spiti fall under, तो इस semi desert type of climate. तो हमने बड़ी बार कर चुके हैं कि इनको हम कोल्ड डेजर्ट भी बोलते हैं, बट क्लाइमेट कैसा रहता है, तो सेमी डेजर्ट टाइप का हमारा क्लाइमेट रहता है। कहाँ पे, किन्नौर एंड लाहौल स्पीति में। ये आपको जो है वो ध्यान में रखना है, क्योंकि जब ऑप्शन में कई बार चीज़ें आती हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इनको एमसीक्यूज को जो है ध्यान से पढ़ लेना। नेक्स्ट है in Sangla valley of Kinnaur only one type of crop is produced in the whole year because the area, the area is very cold. Kinnaur में सिर्फ एक टाइप की जो है मेनली क्रॉप उगाई जाती है पूरे साल में। ऐसा क्यों? क्योंकि वहाँ का जो क्लाइमेट है बहुत ज़्यादा ठंडा है। तो ये थी हमारी पूरी Climatology Himachal की। होप करता हूँ आपको जितने भी ये पूरे तीनों पार्ट्स से हेल्पफुल लगे होंगे। तो इन तीनों पार्ट्स को आप रिवाइज़ कीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आपको जो है टाइमली नोटिफिकेशन जो है वीडियोस की मिलती रहे। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बिल्कुल फ्रेश टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अगेन रिवाइज़ कीजिए। Take care and bye bye.